हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल Edupuर में। तो दोस्तों, आज की हमारी वीडियो bafirstyear के शिक्षा शास्त्र विषय से रिलेटेड है। ये फर्स्ट सेमेस्टर के स्टूडेंट्स के लिए वीडियो है, चैप्टर सिक्स की वीडियो है। चैप्टर फाइव तक की वीडियो ऑलरेडी चैनल पे अपलोडेड है, तो अगर आपने नहीं देखी है वो वीडियोस को तो ऊपर आई बटन पे आप क्लिक करके प्लेलिस्ट में जाकर चेक कर सकते हैं उन वीडियोस को। और हमारी लास्ट वीडियो शिक्षा के अभिकरण यानी एजेंसीज ऑफ education, जो कि है औपचारिक, अनौपचारिक और निरौपचारिक, इन तीनों के बारे में डिटेल में वीडियो है, तो उसे ज़रूर देखिएगा और अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिएगा। आज का हमारा टॉपिक है शिक्षा के आयाम, यानी जो हमारे भारतवर्ष में जो शिक्षा व्यवस्था है, जो शिक्षा शैक्षिक प्रशासन है, उसमें आ, मतलब कि हर उम्र के बालकों के लिए अलग-अलग शिक्षा व्यवस्था अलग-अलग स्तर पर प्रदान की जाती है। तो आज हम उन्हीं के बारे में डिटेल में बात करेंगे, जिनमें आ, शिक्षा के पूर्व प्राथमिक स्तर, प्राथमिक स्तर, माध्यमिक स्तर और उच्च स्तर आते हैं। आज की वीडियो में हम पूर्व प्राथमिक स्तर और प्राथमिक स्तर के बारे में डिटेल में बात करेंगे और कल की वीडियो में उच्च स्तर और माध्यमिक स्तर के बारे में बात करेंगे। आने, आगे आने वाली वीडियोस में मॉन्टेसरी पद्धति, डाल्टन पद्धति, किंडरगार्टन पद्धति, इन सभी के बारे में बात करेंगे। वीडियो को एकदम लास्ट तक जरूर देखिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। वीडियो के लास्ट में मैंने कुछ क्वेश्चंस बताए हैं जो इस चैप्टर से रिलेटेड इंपॉर्टेंट हैं और ये चैप्टर्स अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट हैं। तो एग्ज़ाम में शैक्षिक प्रशासन से रिलेटेड क्वेश्चंस तो ज़रूर आते हैं, उच्च शिक्षा, प्राथमिक शिक्षा, बहुत लेंदी लेंदी क्वेश्चंस आते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। आयामों को जानने से पहले जान लेते हैं कि शिक्षा क्या है। शिक्षा शब्द का प्रयोग अनेक अर्थों में किया जाता है। शाब्दिक अर्थ के अनुसार शिक्षा एक विकास संबंधी प्रक्रिया है, यानी जो शिक्षा का अर्थ है उसको अलग-अलग पर्सपेक्टिव से समझा जाता है। संकुचित अर्थ से भी शिक्षा का अलग अर्थ है, व्यापक अर्थ मतलब कि पर्सपेक्टिव से भी शिक्षा का अलग अर्थ है। यदि संकुचित अर्थ से बात करें तो जो हमारे स्कूल, कॉलेजों यानी विद्यालयों में जो शिक्षा, इंस्टीट्यूशंस में जो शिक्षा प्रदान की जाती है, यानी जो किताबी ज्ञान होते हैं, उसे संकुचित शिक्षा कहा जाता है। इसके विपरीत व्यापक शिक्षा वो है जो हम जीवन पर्यंत सीखते हैं, आ, चल रहे हैं, फिर रहे हैं, किसी से मिल रहे हैं, जुल रहे हैं, तो क्या है ये हम हमारे दिनचर्या में रिलेटेड है, तो इसे व्यापक शिक्षा कहा गया। किताबी ज्ञान यानी औपचारिक शिक्षा क्या है कि जो हम निश्चित समय अवधि में, निश्चित स्थान पर, निश्चित पाठ्य सामग्री के तहत, निश-, निश्चित विषय वस्तु के तहत जो शिक्षा ग्रहण करते हैं वो शिक्षा संकुचित होती है, क्योंकि वो विषय विशेष के लिए प्रदान की जाती है। इसके विपरीत जो व्यापक शिक्षा होती है वो हमें हमारे, अ, जीवन पर्यंत सीखने को मिलती रहती है, क्योंकि उसका कोई निश्चित टाइमिंग नहीं होता, कभी भी हम कुछ भी सीख सकते हैं।
तो शाब्दिक अर्थ के अनुसार शिक्षा एक विकास संबंधी प्रक्रिया है। अब ये विकास बालक का मानसिक भी हो सकता है, संवेगात्मक भी हो सकता है, बौद्धिक भी हो सकता है, शारीरिक भी हो सकता है। तो शिक्षा एक विकास संबंधी प्रक्रिया है और ये विकास व्यक्ति के जन्म से लेकर मृत्यु तक चलता रहता है। यानी शिक्षा की जो जो शिक्षा का चक्र है वो जन्म से लेकर मृत्यु तक निरंतर चलता रहता है और शिक्षा आजीवन चलने वाली प्रक्रिया भी कही जाती है। अब शिक्षा व्यवस्था के बारे में बात करते हैं तो भारत में शिक्षा प्रदान करने के लिए अलग-अलग स्तरों पर शिक्षा प्रदान करने के लिए अलग-अलग व्यवस्था की गई, जो प्राय तीन स्तर पर प्रदान की जाती है। यानी अलग-अलग उम्र के बालकों के लिए अलग-अलग स्तरों पर शिक्षा प्रदान करने के लिए आयाम बनाए गए हैं, जिससे कि उन्हें उनकी उम्र में जो उनका मानसिक विकास होता है, जो उनका संवेगात्मक विकास होता है, उसके अनुसार ही उन्हें शिक्षा मिल सके। यानी जो प्राथमिक स्तर पे बालक होते हैं उनकी आयु कम होती है तो उनकी आयु के अकॉर्डिंग उन्हें शिक्षा दी जाए। इसके विपरीत जो माध्यमिक स्तर पर वो बालक आते हैं जो थोड़ा मैच्योर हो जाते हैं और उच्च शिक्षा पर यानी हायर education में वो बच्चे आते हैं जो परिपक्व हो जाते हैं, जो मतलब कि संपूर्ण रूप से मैच्योर हो जाते हैं। तो इन तीनों स्टेप्स पे स्टूडेंट्स के लिए आयाम बनाए गए जिससे कि शिक्षा उन्हें आसानी से दी जा सके और बालक के सर्वांगीण विकास करने के लिए शिक्षा जो प्रयत्न निरंतर करती रहती है उसमें शिक्षा सफल भी हो सके। अब बात करते हैं इन तीनों आयामों के बारे में। तो देखिए, शिक्षा व्यवस्था के तीन आयाम हैं, प्राथमिक शिक्षा, माध्यमिक शिक्षा और उच्च शिक्षा। ये तीन आयाम हैं। प्राथमिक शिक्षा का एक आयाम पूर्व प्राथमिक शिक्षा है, यानी किंडरगार्टन जो केजी के स्टूडेंट्स होते हैं, जो बच्चे होते हैं, उन्हें पूर्व प्राथमिक शिक्षा के अंतर्गत रखा जाता है। तो आज हम इन सब के बारे में बात करेंगे। तो देखिए दोस्तों, ये सब बनाने में, लिखने में बहुत मेहनत लगती है, तो प्लीज़ अप्रिशिएट करने के लिए इसे वीडियो को लाइक कर दिया कीजिए। प्राथमिक शिक्षा, तो किसी भी देश में प्रारंभिक शिक्षा देश की मूल आधारभूत शिला होती है, जिसके ऊपर आगे की जो शिक्षा व्यवस्था होती है उसका आधार डिपेंड करता है। तो देश की शिक्षा व्यवस्था को व्यापक, मजबूत और उन्नतशील बनाने के लिए सबसे पहले प्राथमिक स्तर की शिक्षा व्यवस्था को उन्नतशील बनाना होगा। सबसे पहले बात करते हैं प्राथमिक शिक्षा के बारे में। तो किसी भी देश में प्रारंभिक शिक्षा यानी प्राथमिक शिक्षा देश की मूल आधारभूत आधारभूत शिला होती है, क्योंकि बेस होता है ये, यहाँ से ही बालक के बालक को जो शिक्षा प्रदान की जाती है उसकी शुरुआत यहीं से होती है। तो देश की मूल आधारभूत शिला प्राथमिक शिक्षा है, जिसके ऊपर आगे की जो शिक्षा व्यवस्था होती है उसका आधार निर्भर निर्भर करता है। वो कहते हैं ना कि अगर आपका बेस मजबूत है तो आपकी बिल्डिंग भी मजबूती से खड़ी होगी। तो उसी तरह अगर आपको एलिमेंट्री education यानी प्राथमिक शिक्षा का बेस मजबूत है तो उस पर ही आपकी आगे की शिक्षा व्यवस्था निर्भर करेगी। आगे जि, मतलब जितना ज़्यादा आपकी कैपेबिलिटी का डेवलपमेंट एलिमेंट्री education के तहत होगा, आपको जितनी उन्नत शिक्षा, जितनी मजबूत अच्छी शिक्षा आपको एलिमेंट्री education यानी प्राथमिक स्तर पर प्रदान की जाएगी, उसी के बेसिस पे आपकी आगे की शिक्षा डिपेंड करेगी, आपकी रुचि भी, आपकी रुझान भी और आपके करियर यानी व्यवसाय से जुड़े जो फैक्टर्स होते हैं एलिमेंट्री education के बेस से ही मतलब डेवलप होते हैं। तो देश की शिक्षा व्यवस्था को व्यापक, मजबूत और उन्नतशील बनाने के लिए सबसे पहले प्राथमिक स्तर की शिक्षा व्यवस्था को उन्नत बनाना होगा। प्राथमिक शिक्षा से पहले पूर्व प्राथमिक शिक्षा दी जाती है बालकों को, यानी प्री प्राइमरी education. प्राथमिक शिक्षा का शाब्दिक अर्थ ये है कि पूर्व मतलब प्राथमिक शिक्षा दो शब्दों से मिलकर बनी है, पूर्व और प्राथमिक, यानी प्राथमिक से पहले। पूर्व का मतलब क्या होता है? पहले। तो प्राथमिक शिक्षा से पहले जो शिक्षा प्रदान की जाती है उसे पूर्व प्राथमिक शिक्षा कहते हैं, यानी पूर्व प्राथमिक शिक्षा का शाब्दिक अर्थ, शाब्दिक अभिप्राय प्राथमिक शिक्षा से पहले की शिक्षा से, यानी वह शिक्षा जो बालक को प्राथमिक स्कूल की प्रथम कक्षा में प्रवेश से पहले जो शिक्षा प्रदान की जाती है उसे प्राथमिक शिक्षा यानी पूर्व प्राथमिक शिक्षा कहते हैं। वास्तव में पूर्व प्राथमिक शिक्षा माता के गर्भधारण के साथ प्रारंभ हो जाती है और बालक की आयु यानी पाँच से छः वर्ष तक चलती रहती है। ऐसी मतलब इस तरह की शिक्षा को पूर्व प्राथमिक शिक्षा कहते हैं। पूर्व प्राथमिक शिक्षा के विकास के बारे में यदि बात करें तो पूर्व प्राथमिक शिक्षा का विकास एवं उद्भव का श्रेय फ्राइबेल को जाता है। फ्राइबेल को पूर्व प्राथमिक शिक्षा का जन्मदाता माना जाता है। इन्होंने सन अठारह में जर्मनी के ब्लैक ब्लैकबर्ग नामक शहर में सबसे पहले पूर्व प्राथमिक स्कूल की स्थापना की थी। तो पूर्व प्राथमिक शिक्षा का विकास मतलब ऑल ओवर वर्ल्ड में जो पूर्व प्राथमिक शिक्षा यानी प्री प्राइमरी education का विकास हुआ उसे फ्राइबेल ने आ, किया था जर्मनी में। लेकिन भारतवर्ष में जब ये भारतवर्ष में पूर्व प्राथमिक शिक्षा का औपचारिक यानी फॉर्मल रूप में जो प्रादुर्भाव जो उद्भव हुआ उसे ये जो ईसाई मिशनरी थे ना उनके योगदान के तहत हुआ। यानी भारत में पूर्व प्राथमिक शिक्षा ईसाई मिशनरियों के द्वारा आई, लेकिन ऑल ओवर वर्ल्ड में जो सबसे पहले पूर्व प्राथमिक शिक्षा के कॉन्सेप्ट को रखा वो फ्राइबेल ने रखा था। पूर्व प्राथमिक शिक्षा का कंसेप्ट कैसे आया इसके बारे में बात करें तो प्राचीन काल में भारत ही मतलब कि प्राचीन काल में परिवार ही बालक की प्राथमिक शिक्षा का केंद्र हुआ करते थे। माता पिता, परिवार के अन्य सदस्य, भाई बहन, दोस्त मित्र ही बालक के अध्यापक हुआ करते थे। वही अपने घर के बच्चों को अच्छे बुरे का फ़र्क समझाते थे, सदाचार का पाठ पढ़ाते थे, उसके सामाजिक कौशल, उसके भाषा के ज्ञान, गणित के ज्ञान को बढ़ाते थे। तो पूर्व प्राथमिक शिक्षा कोई औपचारिक शिक्षा न होकर सामाजिक आदान प्रदान की यानी अभिव्यक्ति की प्रक्रिया बन गई थी। परंतु बाद में घरेलू व्यावसायिक क्रियाकलापों में व्यवस्था के कारण माता पिता अपने बच्चों को समय नहीं दे पाते थे जिससे ऐसा प्रतीत होने लगा कि बच्चों को वो स्वयं पूर्व प्राथमिक शिक्षा नहीं दे सकते थे। तो इस स्थिति में शिशुओं की मतलब बच्चों की देखभाल और उनके व्यवहार शोधन के लिए पूर्व प्राथमिक शिक्षा प्रदान करने के लिए औपचारिक शिक्षा संस्थाओं की स्थापना का मार्ग प्रशस्त हुआ और वर्तमान युग में इन आवश्यकताओं में वृद्धि उस समय महसूस की गई जब माताओं ने भी व्यवसायिक क्षेत्रों में प्रवेश किया। अशिक्षित अभिभावकों में भी अपने बच्चों को पूर्व प्राथमिक शिक्षा देने के लिए जागरूकता उत्पन्न हुई। तो व्यवसाय में लगी माताओं के पास तो अपने बच्चों की उचित देखभाल करने के लिए उतना समय नहीं रहता था। जबकि अशिक्षित माता पिता अपने शिशुओं को स्वयं शिक्षा प्रदान करने में असमर्थ होते थे क्योंकि उन्होंने तो शिक्षा प्राप्त नहीं की। तो इन सभी परिस्थितियों में यह आवश्यक कर दिया गया कि सर्वाधिक ये हो सकता है कि पूर्व प्राथमिक स्कूल खोले जाएँ और इस प्रकार से पूर्व प्राथमिक शिक्षा के लिए औपचारिक संस्थाओं का प्रारंभ भी हुआ। तो इस प्रकार की शिक्षा संस्थाओं में सामान्यतः दो से तीन वर्ष के से लेकर पाँच से छः वर्ष तक के बच्चों को शिक्षा प्रदान की जाती थी और पूर्व प्राथमिक शिक्षा के इस आधार पर मतलब इस आधार को भी दो भागों में बांटा जाने लगा। पहला, जो घर पे दी जाने वाली पूर्व प्राथमिक शिक्षा, जो माता के द्वारा गर्भ धारण से लेकर दो से तीन वर्ष तक होती है। तीन वर्ष के बाद जब बालक का एडमिशन होता है तो द्वितीय अवस्था पूर्व प्राथमिक स्तर की आती है। तो वो पूर्व प्राथमिक स्तर की शिक्षा स्कूलों में दी जाने वाली शिक्षा कहा जाता है, जिसमें बालक दो से तीन वर्ष के बाद पाँच से छः वर्ष तक की शिक्षा प्राप्त करता है, वो पूर्व प्राथमिक शिक्षा के अंतर्गत आती है। पूर्व प्राथमिक शिक्षा के केंद्र में बालक साधारणतः तीन से पाँच घंटे की अवधि तक रहते हैं, क्योंकि यह माना जाता है कि छोटे बालकों को जिस प्रेम और सहानुभूतिपूर्ण व्यवहार की आवश्यकता होती है, वैसा व्यवहार पुरुषों की अपेक्षा नारी अच्छी तरह से दे सकती है। इसलिए पूर्व प्राथमिक शिक्षा केंद्रों में अध्यापन व्यवस्था, टीचर्स की जो फैसिलिटी रखी गई, वे महिला अध्यापकों के हाथ में ही रखी गई। तो इन शिक्षा केंद्रों में बालक को शिशु गीत, गिनती, खेल, व्यायाम, सामूहिक नृत्य, अभिनय कराना, चित्रकारी कराना, पालतू पशु पक्षियों मतलब पालतू पशु पक्षियों की देखभाल, बागवानी, कागज़, मिट्टी, गत्ते, लकड़ी के टुकड़ों के से विभिन्न प्रकार की चीज़ें बनाना, ये सभी कुछ सिखाया जाने लगा। इसके अतिरिक्त भाषा, व्यक्तिगत स्वास्थ्य, खान पान के सामान्य नियम, सामान्य ज्ञान, गणित का प्रारंभिक ज्ञान, ये सभी भी पूर्व प्राथमिक शिक्षा के पाठ्यक्रमों में भी सम्मिलित कर दिया गया। education में बच्चों को खेल खेल में पढ़ाया जाता है, यानी पूर्व प्राथमिक स्तर पर जो शिक्षा प्रदान की जाती है उसमें बच्चों को खेल खेल के दौरान ही पढ़ाया जाता है। तो इन शिक्षाओं में बच्चों के लिए मिड डे मील की व्यवस्था की गई, जिससे कि उन्हें आ, किसी भी तरह की दिक्कत का सामना ना करना पड़े। तो बालकों को स्वस्थवर्धक वातावरण जैसे खुली जगह, शुद्ध हवा, प्रकाश आदि उपलब्ध कराना, ये सभी कुछ फैसिलिटी क्या थी, पूर्व प्राथमिक स्तर के जो शिक्षा संस्था थी उनकी थी।
अब बात करते हैं प्राथमिक शिक्षा के बारे में। तो जैसे कि मैंने पहले ही बताया कि किसी भी देश की प्रारंभिक शिक्षा वहाँ की आधारभूत शिला होती है, क्योंकि उसके ऊपर ही आगे की शिक्षा व्यवस्था डिपेंड करती है। तो प्राथमिक शिक्षा क्या है? शिक्षा व्यवस्था का बेस है। औपचारिक शिक्षा व्यवस्था के प्रथम स्तर को प्राथमिक शिक्षा स्तर कहा जाता है। बालक की आयु छः से सात वर्ष तक होने तक प्राथमिक शिक्षा प्रारंभ होती है और साधारणतः चौदह वर्ष की आयु तक चलती रहती है। प्राथमिक शिक्षा स्तर पर बालक किसी शिक्षा संस्था में नियोजित ढंग से विद्यारत प्रारंभ करता है। अतः कक्षा एक से लेकर कक्षा आठ तक की शिक्षा को प्राथमिक शिक्षा कहा जाता है। आज के दौर में भारत सरकार ने कक्षा एक से लेकर कक्षा आठ तक की शिक्षा को निःशुल्क कर दिया है, अनिवार्य कर दिया गया कि प्रत्येक बालक को एक से आठ तक की शिक्षा प्रदान करना अनिवार्य है। तो ये क्या है? ये एक औपचारिक शिक्षा का फर्स्ट स्टेप होता है, बेस होता है, आधारशिला होती है, जिसे हम प्राथमिक शिक्षा कहते हैं। तो इस शिक्षा में बालक की आयु छः से सात वर्ष तक की होती है, जिसमें बालक को कक्षा एक से लेकर कक्षा आठ तक की शिक्षा प्रदान की जाती है। साधारणतः ये शिक्षा चौदह वर्ष की आयु तक होने तक चलती रहती है। तो वर्तमान भारतीय समाज में सभी नागरिक शिक्षा प्राप्त नागरिक होंगे, इसके लिए केंद्र व राज्य सरकारों ने काफ़ी प्रयास भी किए। वर्तमान समय में भारत की जो प्राथमिक शिक्षा प्रणाली है, विश्व में सबसे बड़ी प्रारंभिक स्तर की शिक्षा प्रणाली मानी जाती है। परंतु स्कूल ना जाने वाले बच्चों का बाईस परसेंट हमारे देश में है, जबकि विश्व के कुल प्रौढ़ साक्षरों का थर्टी परसेंट भाग भारत में है। तो देश में शिक्षा के स्तर को सुधारने के लिए सरकार द्वारा सभी के लिए शिक्षा लक्ष्य रखा गया है, जिसके अंतर्गत छः से चौदह वर्ष के बालक तथा पंद्रह से पैंतीस वर्ष के प्रौढ़ को शामिल किया गया है। अतः प्राथमिक शिक्षा का लक्ष्य छः से चौदह वर्ष के बालकों को शिक्षित करना है, जिसमें सिक्सटी परसेंट बालिकाएं होंगी तथा पंद्रह से पैंतीस वर्ष के आयु वर्ग के प्रौढ़ों को साक्षर करना है, महिलाएं और पुरुष दोनों होंगे। तो इस तरह से ये लक्ष्य रखा गया जिससे कि शिक्षा का सार्वभौमिकरण भी हो सके और प्राथमिक शिक्षा को अधिक उन्नतशील और अधिक मजबूत भी बनाया जा सके। प्राय ऐसा होता है कि बहुत से लोग पूर्व प्राथमिक शिक्षा को प्राथमिक शिक्षा के पहला स्टेप मान लेते हैं, यानी education सिस्टम का बेस पूर्व प्राथमिक शिक्षा यानी प्राइमरी education को मान लेते हैं, जबकि ऐसा नहीं है। शिक्षा व्यवस्था का फर्स्ट स्टेप प्राथमिक शिक्षा ही है, यानी एलिमेंट्री education ही फर्स्ट स्टेप माना जाता है। पूर्व प्राथमिक शिक्षा तो केवल एक स्टेप है पूर्व प्राथमिक शिक्षा का, जो प्राथमिक शिक्षा से पहले दिया जाता है, जिसमें बालकों को केवल खेल खेल के दौरान बच्चों को सिखाया जाता है, जिसमें उनको सामाजिकता, उनमें आत्मा के मतलब कि अपनी बातों की अभिव्यक्ति करना, इंट्रैक्शन करना, ये सब चीज़ें बच्चों को खेल खेल के द्वारा सिखाई जाती है, जिससे कि वो कक्षा में बैठने के लिए कंपैटिबल हो सके। और तो इस तरह की शिक्षा में मतलब लिखना, पढ़ना, बोलना, गणित का ज्ञान, ये सब नहीं सिखाया जाता है। जबकि खेल खेल में बच्चों को रंगों के नाम, रंगों को पहचानना, फलों के नाम, ये सब कुछ खेल खेल के दौरान सिखाया जाता है। लेकिन एक्चुअल में लिखना, पढ़ना या फिर मैथ्स करना, ये सब कुछ किंडरगार्टन में यानी पूर्व प्राथमिक शिक्षा, प्री प्राइमरी education में नहीं सिखाया जाता। जबकि जो प्राथमिक स्तर की शिक्षा है वो शिक्षा व्यवस्था का बेस होती है और बालक की जो सुचारू रूप से चलने वाली शिक्षा है वो प्राथमिक स्तर पर ही प्रदान की जाती है। अब बात करते हैं प्राथमिक शिक्षा के उद्देश्य के बारे में। तो शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद यानी एनसीईआरटी के द्वारा सन 1975 में तैयार किए गए दस्तावेज the curriculum of the ten year school में प्राथमिक शिक्षा के मुख्य उद्देश्य को निम्नवत लिखा गया है। आ, पहला है अन्य व्यक्तियों से वार्तालाप के लिए प्रथम भाषा का ज्ञान प्रदान करना, यानी मातृभाषा, जो हमारी मातृभाषा है। तो प्राथमिक शिक्षा में सबसे पहले बच्चों को वार्तालाप के लिए जो भाषा का ज्ञान है वो सिखाया जाए कि आ, उसे किस तरह से किस स्थितियों में बात करना है। व्यवहारिक समस्याओं के समाधान के लिए जोड़ घटाव गुणा भाग की योग्यताएं प्रदान करना, यानी बालक को व्यवहारिक समस्याओं के समाधान के लिए अपने दैनिक जीवन में के होने वाली समस्याओं के लिए एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लाई, ये सब कुछ की योग्यता प्राथमिक स्तर पर प्रदान की जाती है। यानी कक्षा एक से आठ तक की जो शिक्षा प्रदान की जाती है उसमें बालक को लिखना, पढ़ना, मैथ्स का सारे ज्ञान दिए जाते हैं। वैज्ञानिक खोज विधि को सिखाना तथा विज्ञान व तकनीकी के महत्व को समझना, यानी जो साइंटिफिक इंक्वायरी मेथड्स होते हैं बालक को उनका ज्ञान भी बताना, बालक को वैज्ञानिक टेक्निक से अवगत कराना और उनके महत्व को भी समझाना इसका उद्देश्य है। राष्ट्रीय प्रतीकों तथा प्रजातांत्रिक विधियों व संस्थाओं के प्रति आदर भाव उत्पन्न करना, यानी हमारा जो राष्ट्रीय ध्वज, राष्ट्रीय गान है उसके सम्मान के लिए खड़े होना, उसकी विधिवत संस्था, उसके प्रति अपने आदर को, अपने भाव को उत्पन्न करना, देशभक्ति की भावना जगाना भी इस शिक्षा का उद्देश्य माना जाता है। अब बात करते हैं प्राथमिक शिक्षा के महत्व के बारे में, यानी वो कौन-कौन से इम्पोर्टेंस है जो प्राथमिक शिक्षा के स्तर पर जो शिक्षा प्रदान की जाती है उसके तहत माने जाते हैं। पहला है प्राथमिक शिक्षा एक लोक शिक्षा है। तो आज के युग में संपूर्ण राष्ट्रों में प्राथमिक शिक्षा के महत्व को स्वीकार किया जा रहा है, इसलिए अन्य राष्ट्रों की तरह भारत में भी प्राथमिक शिक्षा को निःशुल्क और अनिवार्य बना दिया गया है। शिक्षा से तात्पर्य है कि कम से कम इतनी शिक्षा तो सभी लोगों को प्राप्त करनी ही है जो सभी के लिए, यानी जो शिक्षा सभी के लिए अनिवार्य होती है उसे समान रूप से लोक शिक्षा कहा जाता है। जो लोग किसी कारण से शिक्षा से वंचित रह गए हैं, सरकार उन्हें शिक्षा प्रौढ़ शिक्षा के लिए रूप में प्रदान कर रही है। अगर अनिवार्यता के नियम को कठोरता के साथ पालन किया जाए तो प्रौढ़ शिक्षा का रूप भी बदल जाएगा।
नेक्स्ट है, प्राथमिक शिक्षा भावी शिक्षा का आधार है। तो प्रत्येक राष्ट्र के सब समाज में प्राथमिक शिक्षा के अंतर्गत बालकों को संप्रेषण यानी इंटरेक्शन के माध्यम से, संप्रेषण के माध्यम से भाषा का ज्ञान कराया जाता है। उन्हें जीवन के आधारभूत सामान्य मानव व्यवहार को प्रशिक्षित भी कराया जाता है। उनमें देखने, समझने की क्षमता भी उत्पन्न की जाती है। साथ ही उन्हें अध्ययन करने के कौशल को भी प्रशिक्षित किया जाता है। प्राथमिक शिक्षा सामान्य जीवन की शिक्षा। तो आज सभी लोगों के द्वारा स्वीकार किया गया है कि प्राथमिक शिक्षा लोक शिक्षा है, जन शिक्षा है और सभी के लिए शिक्षा है। तो आ, क्योंकि इसके पीछे ये भाव निहित है कि प्राथमिक शिक्षा के तहत प्रत्येक व्यक्ति को समान जीवन की शिक्षा भी प्रदान की जा सकती है। नेक्स्ट है प्राथमिक शिक्षा देश के अधिकांश लोगों की शिक्षा है। तो देश के अतीत और वर्तमान को देखने से ये ज्ञात होता है कि सरकार देश के लोगों को शिक्षित करने के लिए बहुत सारे प्रयास कर रही है, लेकिन अभी तक प्राथमिक शिक्षा को पूर्ण रूप से निःशुल्क एवं अनिवार्य नहीं किया जा सका। और जो लक्ष्य हमारे सामने मौजूद है वो भी प्रथम कक्षा से आठवीं कक्षा तक की शिक्षा को निःशुल्क और अनिवार्य बनाना है। आंकड़ों के अनुसार आठवीं कक्षा के उपरांत बहुत से बच्चे आगे की शिक्षा नहीं कर पाते। तो इस तरह से ये स्पष्ट है कि प्राथमिक शिक्षा का जो मेन मोटिव, मेन लक्ष्य है ना, वो नहीं प्राप्त हो पा रहा है। प्राथमिक शिक्षा व्यक्तित्व सृजन का आधार है। तो प्राथमिक विद्यालयों में बालक अपने अपने संस्कार लेकर आते हैं। इस अवस्था में इतने परिपक्व नहीं होते कि उन्हें सही दिशा दी जा सके। प्राथमिक विद्यालयों में बालकों का सामाजिक, सांस्कृतिक, नैतिक, चारित्रिक विकास किया जाता है और मानव व्यवहार में प्रशिक्षित भी किया जाता है। तो ये स्पष्ट है कि व्यक्ति के व्यक्तित्व का सृजन प्राथमिक शिक्षा के तहत ही किया जाता है। तो इस प्रकार प्राथमिक शिक्षा से तात्पर्य है कि भारत में छः से चौदह वर्ष तक के बच्चों के लिए अनिवार्य शिक्षा प्रबंध किया जाए, जो प्राथमिक शिक्षा के लक्ष्य को निर्धारित किया गया है उन लक्ष्यों को पहुँचने के लिए प्रयास भी किए जाए। सभी बच्चे जो है वो आगे आए, समुचित शिक्षा ग्रहण करें, प्रौढ़ भी शिक्षा के लिए तत्पर हो, शिक्षा ग्रहण करने के लिए उत्सुक रहें। और जब तक प्रत्येक गांव में प्राथमिक शिक्षा का प्रारंभ नहीं किया जाएगा तब तक शिक्षा का सार्वभौमिकरण भी संभव नहीं हो पाएगा। इस प्रकार हम ये कह सकते हैं कि वर्तमान संसार संघर्षों और कटुता का संसार है। ऐसे संसार में सामंजस्यपूर्ण व्यक्तित्व ही सफल हो सकता है। तो शिक्षा को बालक के व्यक्तित्व का सामंजस्यपूर्ण विकास करना होगा, जिससे वह चरित्रवान, योग और सबल नागरिक के रूप में अपना विकास और समाज का कल्याण भी कर सके।
इस चैप्टर से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस। पहला प्रश्न है, प्राथमिक शिक्षा क्या है, इसके उद्देश्य एवं पाठ्यक्रम का वर्णन कीजिए, अथवा करके है प्राथमिक शिक्षा के उद्देश्य एवं पाठ्यक्रम का वर्णन कीजिए। तो ये दोनों क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, प्राथमिक शिक्षा का महत्व एवं आवश्यकता पर टिप्पणी लिखिए। तो इस तरह के क्वेश्चन शॉर्ट में आ सकते हैं। नेक्स्ट है, प्राथमिक शिक्षा से क्या तात्पर्य है, ये भी शॉर्ट में आ सकता है क्वेश्चन। प्राथमिक शिक्षा के क्या उद्देश्य हैं।
नेक्स्ट है, प्राथमिक शिक्षा के विकास हेतु सरकार ने कौन-कौन से कदम उठाए हैं अथवा विद्यालय शिक्षा के सुधार हेतु क्या कदम उठाए जाने चाहिए। तो दोस्तों ये सभी क्वेश्चंस थे जो आपके इस चैप्टर से रिलेटेड थे, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और अपने आप में ये चैप्टर भी बहुत इंपॉर्टेंट है। एक क्वेश्चन तो लॉन्ग में ज़रूर बनता है, तो इससे रिलेटेड नोट्स अपनी कॉपी में ज़रूर बनाइएगा और इसे अपने एग्जाम के लिए प्रिपेयर भी कर लीजिएगा। आ, तो ये थी हमारी आज की वीडियो। आशा करती हूँ आपको वीडियो पसंद आई। वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दिया कीजिए। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी हिट कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिए। चलिए मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के अपना खूब ख्याल रखिए। Bye bye.